स्टूडेंट, मेरे पास डेली बहुत सारे बच्चों के फ़ोन आते हैं और उनसे बात करके ये समझ आता है कि वो चीज़ों को अननेसेसरीली कॉम्प्लिकेट कर रहे हैं, ठीक है। इस Video में आपको बताना चाहता हूँ कि कितनी SIMPLE है सारी चीज़ें और ऑर्गेनाइज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उन SIMPLE चीज़ों के अराउंड। आप कॉम्प्लिकेट करेंगे तो चीज़ों को ऑर्गेनाइज नहीं कर पाएंगे और तैयारी बिल्कुल रोज के रोज इधर उधर भागते रहेगी। तो SIMPLE तरीके से समझिए चीज़ें, SIMPLE आप ऐसे समझ लीजिए कि आपको अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करना है और उनकी एप्लीकेशन करनी है। एप्लीकेशन करने का मतलब एक बार आपने थ्योरी पढ़ ली, समझ ली, उसके बाद उसकी एप्लीकेशन यानी एमसीक्यूज, क्योंकि NEET के एग्जाम में 180 एमसीक्यूज आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन उनके प्रैक्टिस करने हैं, SIMPLE सा, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए आपको ये दो चीजें करनी है, Video देखते हुए नोट्स लिए, उसके बाद NCERT का रीडिंग किया। एप्लीकेशन बिल्डअप करने के लिए आपने फिजिक्स केमिस्ट्री के 100 क्वेश्चन और बायो के 200 क्वेश्चन प्रैक्टिस किए। फिजिक्स केमिस्ट्री का चैप्टर है 100 क्वेश्चन, बायो का चैप्टर है 200 क्वेश्चन, और आपको NEET के एग्जाम तक करीब 25 मॉक टेस्ट लगाने हैं, ठीक है। थोड़े बहुत इधर उधर हो सकता है, 25 मॉक टेस्ट सफिशिएंट है। इससे आपको क्या-क्या पता चल जाता है मॉक टेस्ट से, आपकी रफ्तार बन जाती है। मॉक टेस्ट के बहाने, अ, उससे पहले आप रिवीजन कर लेते हैं, चीजें भूलेंगे नहीं, ठीक है। और उसके बाद आपको अपने वीक एरियाज पता चल जाते हैं, तो आप कंटिन्यूअसली अपने वीक एरियाज पे मेहनत कर सकते हैं, ठीक है। और ये सारी चीजें करने के लिए आपको एक डेली रूटीन चाहिए जिसमें आप Video देखेंगे या NCERT पढ़ेंगे या क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे या मॉक टेस्ट देंगे। दो हफ्ते का माइक्रो टारगेट सेट करना है। ये माइक्रो टारगेट इसलिए सेट करना है कि एग्जाम टाइम बाउंड है, आपको पांच साल तैयारी नहीं करनी है, आपको विद्वान नहीं बनना है, आपको एग्जाम के लिए रेडी होना है और एग्जाम की एक डेट है। तो आप क्या करते हैं, ये एग्जाम की डेट है, आप इसे छोटे-छोटे टारगेट्स में ब्रेक कर लेते हैं, जिससे आपके 96 चैप्टर जो है इस तारीख तक रेडी हो जाए, ठीक है। उनके कॉन्सेप्ट रेडी हो जाए, उनके एप्लीकेशन रेडी हो जाए। और क्योंकि ये टाइम बाउंड है, आपको टाइम ऑप्टिमाइज करना है, और ऑप्टिमाइज फॉर टाइम ये खासकर 2021 वालों के लिए एप्लीकेबल है। 2022 वालों को टाइम ऑप्टिमाइज करने के बारे में ज्यादा सोचना नहीं है। अपना SIMPLE Video देखते हुए नोट्स लिया, NCERT पढ़ा, क्वेश्चन प्रैक्टिस किया और जब टारगेट कंप्लीट कर लिया तो टेस्ट दे दिया, है ना। पर जो 2021 के स्टूडेंट है, टाइम अभी काफी बचा है, ऐसा नहीं है कि टाइम कम है, पर उन्हें क्या करना है, 96 चैप्टर्स को इजी और डिफिकल्ट में ब्रेक कर लिया, इजी चैप्टर के पहले क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया और सारे क्वेश्चन हो जाते हैं तो आपने Video नहीं देखे, डिफिकल्ट चैप्टर्स में आपने पूरी सीक्वेंस फॉलो की, ठीक है। और जो माइक्रो टारगेट सेट किया 9 से 10 चैप्टर का, उसमें 4 आपने इजी चैप्टर ले लिए, लेट्स से 5 डिफिकल्ट चैप्टर ले लिए। इतनी सी चीज है और कुछ भी नहीं करना। आप इन चीजों के अराउंड खुद को ऑर्गेनाइज कर लीजिए, इतनी सी चीज है और कुछ भी नहीं है तैयारी के अंदर। 10 से 12 घंटे डेली पढ़ाई एक रूटीन के तहत, और ये चीजें आप करते गए। तैयारी को बर्बाद करने के क्या तरीके हैं?
मैंने सुना है एनसीईआरटी से पेपर आता है, एनसीईआरटी का रट्टा मार लूँगा, रीडिंग कर लूँगा, ऐसी की तैसी हो जाएगी, नहीं समझ में आएगी। बहुत ही अच्छे तरीके से किताब लिखी हुई है, पर इसीलिए उस किताब को समझाने के लिए वीडियो कोर्सेज या कोचिंग एग्जिस्ट करते हैं। गीता की तरह सब कुछ लिखा हुआ है पर समझ कुछ नहीं आएगा। इसलिए आपको एक पुजारी की जरूरत या एक फैकल्टी या एक टीचर की जरूरत होती है जो आपको वीडियो में या क्लासरूम में खड़े होकर पढ़ाते हैं, ठीक है। मल्टीपल सोर्सेज यूज कर रहे हैं वीडियोस के लिए, क्वेश्चन के लिए, टेस्ट के लिए, बंदर की तरह एक जगह से दूसरी जगह तक जंप करते रहते हैं। वाह इन्होंने कितना अच्छा पढ़ाया, वाह इन्होंने कितना अच्छा पढ़ाया, और टाइम खराब करते हैं, ठीक है। कोई डेली रूटीन नहीं है 10 से 12 घंटे पढ़ने का। कभी 4 घंटे पढ़े, कभी 16 घंटे पढ़े, फिर बीमार पड़ गए, बस इधर से उधर ही चीजें चलती रहती है। कोई डेली रूटीन नहीं है। आइडियली दिखना चाहिए ये बंदा रात को 11 बजे सोता है, सुबह 6 बजे उठता है, 6 बजे से 7 बजे तक कुछ करता है, फिर 7 बजे पढ़ने बैठता है, उसके बाद ब्रेकफास्ट लेता है, फिर पढ़ने बैठता है, फिर लंच लेता है, फिर आधा घंटे सो जाता है, फिर पढ़ने बैठता है, फिर बाहर घूमने जाता है, फिर पढ़ने बैठता है, फिर कुछ करता है और फिर सो जाता है। बस हर रोज हर रोज हर रोज हर रोज जो बचा हुआ टाइम है उसके अंदर, है ना। टारगेट सेट नहीं किए और टारगेट मीट नहीं किए तो syllabus खत्म नहीं होगा। अभी या तो बहुत जल्दी करेंगे या बहुत स्लो चलेंगे और बाद में हवा उड़ जाएगी, ठीक है। ये जो माइक्रो टारगेट है, बार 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 मैं ऐसे यही बोल रहा हूं, आपने टारगेट सेट नहीं किए तो आप अपनी लाइफ कॉम्प्लिकेट कर रहे हैं। सब कुछ स्क्रैच से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। खासकर ये 2021 वालों के लिए ऐसा नहीं है कि आपको जो 2022 के स्टूडेंट है उन्हें तो सब कुछ स्क्रैच से पढ़ना है। टाइम है आपके पास, 2 हफ्ते के 3 से 4 चैप्टर करेंगे, आराम से syllabus खत्म हो जाएगा और समझ में भी आएँगी चीजें, कॉन्सेप्ट भी बिल्डअप होंगे और एप्लीकेशन यानी एमसीक्यूज भी कर सकते हैं आराम से। पर जब आपके पास टाइम कम बचा है, आपने एक दो बार तैयारी कर ली है, ड्रॉप कर रहे हैं, तो आपको स्क्रैच से पढ़ने की जरूरत नहीं है। देखिए इन दो चीजों को देख लीजिए, है ना, इजी डिफिकल्ट और ये वाले, इतने क्वेश्चन सफिशिएंट है। और finally her Tom Dick and Harry, ये मैं अमेरिका की भाषा यूज कर रहा हूं, अमेरिका में टॉम डिक एंड हैरी ये 3 नाम ऐड कर लो, इसमें जो और डॉन भी ऐड कर लो तो सारे लोग कवर हो जाते हैं। जो मिला उसकी एडवाइस सुन ली। अब इसमें मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूं। एक बार क्या हुआ, शिव और पार्वती नंदी पे बैठ के जा रहे थे, दोनों बैठे हुए थे। तो एक आदमी निकला, उसने कहा देखो कैसे लोग हैं, नंदी को मार डालेंगे, दोनों बैठ के जा रहे हैं। शिव जी उतर गए, आगे चले, एक और आदमी मिला, देखो पार्वती कैसी है, अपने पति को प-, पैदल चला रही है, खुद उस पर चल रही है। पार्वती को लगा बात सही है, वो भी उतर गई, वो भी नंदी के साथ चलने लगी। आगे चले, एक और आदमी मिला, देखो कैसे बेवकूफ है, नंदी सवारी अवेलेबल है फिर भी पैदल चल रहे हैं। तो आपको जितने लोग मिलेंगे उतनी एडवाइस देंगे और आपके दिमाग का दही बनाएँगे। इस बात को ध्यान रख लीजिए, बिल्कुल फोकस रहिए। आपको इतने सारे यूट्यूब चैनल्स और इतने सारे यूट्यूब कंट्रीब्यूटर्स है, हर जने से कुछ ना कुछ सुनने को मिलेगा। एक जने को पकड़ लीजिए और बस यदि आपको एक एडवाइस फॉलो करने के लिए एक मेंटर, एक मोटिवेटर कोई चाहिए जिसकी बात आपको सुन के थोड़ा आप डिमोटिवेट होते हैं तो वापस मोटिवेट हो जाते हैं, बस वहां पे आके रुक जाइए, उससे ज्यादा इधर उधर मत भागिए।
ठीक है, नहीं तो कुछ भी नहीं हो पाएगा। अभी आपको मैंने शिव पार्वती की स्टोरी सुना दी। हर अंकल जी जो घर पे आते हैं, दस मिनट बैठते हैं, चाय पकौड़े पे टाइम खराब करते हैं, आपके दिमाग में दस चीज डाल के जाते हैं, हमारे जमाने में तो ये होता था, हमारे जमाने में ये होता था। किसी चीज की जरूरत नहीं है, आपको चीजों को SIMPLE रखना है, नहीं तो एंड तक आते आते हवा निकल जाएगी। अभी भी टाइम है, चीजों को, अपनी तैयारी को SIMPLE कर लीजिए, अपनी तरफ से इन्वेंशन मत करिए। मुझे कुछ भी आता नहीं है पर मैं सवाल लगा लूंगा क्योंकि मेरे से सवाल नहीं लगे थे NEET के एग्जाम में, क्या बेवकूफी है। ठीक है, सोचो जरा, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है और उसके बाद एप्लीकेशन करना है, SIMPLE चीज है। एक बार इसे देख लो अच्छी तरह, बस आपको यही चीजें करनी है। एक बार वापस देख लो इस Video को, समझ लो। और मुझे अब ये आपसे एक SIMPLE सी चीज चाहिए, दो चीजें बता दीजिए इस Video के कमेंट में, क्या आपको समझ में आया कि चीजों को SIMPLE कैसे करना है और कॉम्प्लिकेट करने से कैसे बचना है, ठीक है। और दूसरी चीज, यदि समझ में आ गया तो आज से आप जो भी ये कॉम्प्लिकेट करने वाली चीजें हैं इन्हें बंद करेंगे और SIMPLE वाली चीजों पे आ जाएंगे। ये दो चीजों का प्रॉमिस मुझे आपसे Video के कमेंट से चाहिए, खासकर वो स्टूडेंट्स जिन्होंने हमारा कोर्स लिया है। हमारे कोर्स का कोई फायदा नहीं है यदि आप ये वाली भसड़ उनको, उस कोर्स के अंदर घुसा देंगे। सारी चीजें आपको प्रोवाइड कर दी गई हैं, सारे साधन, टारगेट वगैरह सेट करने के, क्वेश्चन, मॉक test सब कुछ आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। इवन NCERT में ऑडियो डाले जा रहे हैं जिससे आप NCERT को समझ पाए। पर यदि आप ये इसमें घुसा देंगे तो इस कोर्स का कोई भी फायदा नहीं है। तो खासकर हमारे स्टूडेंट से मुझे प्रॉमिस चाहिए जिन्होंने कोर्स लिया है, प्लीज अपनी लाइफ में गंद मत मचाइए, कॉम्प्लिकेट मत करिए। लाइफ ऑलरेडी बहुत COMPLICATED है, बहुत सारा हल्ला, बहुत सारा केओस है। यदि आप चीजों को SIMPLE रख गए तो आप आगे बढ़ते जाएंगे और आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। ठीक है बच्चों।